नमस्कार, आप देख रहे हैं Dopahar war. मैं हूं आपके साथ राहुल सौमित्र। एक फरवरी को पेश होने वाले अंतरिम बजट की घड़ी नजदीक आ रही है। उम्मीदों के इस बजट में किसानों को सबसे ज्यादा उम्मीदें हैं। जानकारों की माने तो इस बजट में सरकार का फोकस कृषि और किसानों के ऊपर बहुत ज्यादा है, क्योंकि आने वाले लोकसभा चुनाव में किसानों की भूमिका बेहद अहम होगी, इसलिए हर हाल में किसानों को खुश करना जरूरी है। उम्मीद है कि सरकार किसानों के खाते में सीधे दस हजार रुपए भेजने पर विचार कर रही है, यानी किसानों के खाते में सीधे दस हजार रुपए चले जाएंगे। साथ ही कृषि ऋण के तहत मिलने वाला लोन का ब्याज भी कम हो सकता है। आज हम अपने इस खास प्रोग्राम में इसी पर खास बहस करेंगे। चूंकि किसानों की स्थिति आज तक बदली नहीं, सिंधु सभ्यता से कृषि होती चली आई, लेकिन किसानों की स्थिति जस की तस है। जो भी सरकार आती है वो प्रॉमिस करती है कि हम किसानों के लिए बेहतर करेंगे, किसानों के अच्छे के लिए करेंगे। देखिए, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी इसी पर सरकार आई, कहा गया कि किसानों के कर्ज माफ कर दिए गए, लेकिन वहां से खबरें क्या आने लगी कि कुछ किसानों के तेरह रुपए माफ हुए, कुछ किसानों के पचास रुपए माफ हुए, कुछ किसानों के बावन रुपए। तो ऐसे में तो कोई फौरी राहत मिली नहीं। यानी क्या किसानों को सभी दल बस झुंझुना दिखाते हैं कि देखिए हम आपके लिए ये प्रोजेक्ट ला रहे हैं, ये उम्मीदें ला रहे हैं, आप हमारे साथ आइए। और क्या किसानों को सूझबूझ से काम नहीं लेना चाहिए? क्योंकि उनकी स्थिति जैसे पहले थी, मैंने जिक्र किया सिंधु सभ्यता से, उससे बहुत बेहतर नहीं हुई है। इसी पर आज खास बहस करेंगे। तो मोदी सरकार लोकसभा चुनाव से पहले एक बड़ा डिसीजन लेने वाली है किसानों को सौगात देने की तैयारी में। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि सीधे अब किसानों के खाते में दस हजार रुपए जा सकते हैं, उन्हें मिल सकते हैं, ऐसे उन्हें फौरी राहत मिल सकती है। ब्याज की खबरें जो भी आती रही, आपने देखा वो ग्राउंड पर कितनी हकीकत होती रही। तमाम खास मेहमान इसी मुद्दे पर हमारे साथ जुड़े हैं, उनसे बहस करेंगे, जानेंगे सरकार के स्टैंड के बारे में, जानेंगे जो विपक्षी दल है उनके स्टैंड के बारे में भी जानेंगे कि वो किसानों के बारे में क्या सोचते हैं। हमारे साथ किसान नेता भी जुड़े हैं, उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपकी ख्वाहिश क्या है, आप किसके साथ और क्यों जाना चाहते हैं। हमारे साथ जुड़े हुए हैं डॉक्टर अजीज खान साहब, ये Samajwadi Party के प्रवक्ता हैं। अजीज खान साहब, आपका बहुत स्वागत है। अमित गुरु हैं, ये Congress के प्रवक्ता हैं। इनकी सरकार की क्या सोच है, यानी जब मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में इन्होंने सरकार बनाई, अब आगे ये क्या करना चाहते हैं। अभिषेक चौहान है, ये प्रवक्ता है RLD के। RLD वो दल है जो किसानों की बात हमेशा करता है। आपने देखा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष इनके किसानों के मौके पर पहुंचे, नौवां दिन धरना का था। हरनाम सिंह जी है, किसान नेता है, आपका भी बहुत स्वागत। शुरुआत में हरनाम जी आप ही से करना चाहूंगा।
आप लोगों की क्या समस्याएं हैं? सरकार तो लगातार, चाहे योगी सरकार हो मोदी सरकार हो, वो कह रही है कि किसानों के लिए बहुत काम कर रहे हैं, चौदह दिन के अंदर भुगतान हो जा रहा है गन्ना का भुगतान। सुरेश राणा भी कह रहे हैं कि ये सरकार ने रिकॉर्ड बनाया है भुगतान के मामले में। गन्ना किसान की छोड़िए और बाकी जो किसान हैं उनकी क्या समस्या है और आपकी सरकार से क्या अपेक्षा है? मोदी सरकार ने तो मन बना लिया है कि आप लोगों को बड़ी सौगात देने जा रहे हैं, आपके सीधे में खाते में सीधे अब दस हजार रुपए गिरेंगे।
पहले तो आपने कहा कि गन्ना मंत्री ये कह रहे हैं कि गन्ना किसानों का भुगतान हो रहा है और हाँ और हमने आपके चैनल पे और तमाम चैनलों पे देखा था, एक चल रही थी लाइन, उस पे लिखा था आज़ादी के बाद सबसे बड़ा भुगतान।
हाँ, सबसे ज्यादा उनका बयान है। हम्म।
दूसरा, जो मोदी सरकार किसानों को जो अभी बातें चल रही हैं, जिस बात के लिए हम आपके साथ में बैठे हैं, ये है कि किसानों के खाते में दस हज़ार जाएंगे, कम ब्याज के पैसे भी किसानों को मिल सकते हैं, ऐसी भी योजना आ सकती है।
हम्म। हम्म।
हम जानना चाहते हैं आपके चैनल के माध्यम से, क्या किसानों को कितनी किस्तें मिलेंगी, किसान को क्या अपंग बनाना चाहते हैं?
हम्म।
इस देश का किसान धरती का सीना फाड़ के अनाज पैदा करता है, उसको खरीदने वाला कोई है नहीं। समय पे बिजली भी नहीं मिलती है, डीजल महंगा मिलता है, खादें कभी-कभी मिलती हैं, कभी ब्लैक होती हैं, महंगी मिलती हैं।
हम्म।
इन तमाम चीज़ों में सत्तर साल के बाद ये बहस हो रही है कि किसानों के खाते में दस हज़ार रुपये महीने या दस हज़ार रुपया साल क्या होगा? मतलब किसान को अपंग कर दोगे?
यानी हरनाम जी, जब चुनाव आता है तभी आप पर ध्यान दिया जाता है। अब ये सत्तर साल का आप जिक्र कर रहे हैं ना।
नहीं, देखो अमित जी, मैं आज आपको बता दूं कि कम से कम सबसे पहले आज किसान के दरवाजे पे राजनीतिक दल किसानों की बातें चैनलों पे हो रही।
हम्म। हम्म। हम्म।
पेपर में कोई ऐसा दिन नहीं होता जब किसानों की कोई बात ना लिखी हो।
हम्म।
सत्तर साल के बाद ये समय तो आ गया कि किसानों की लोग बात करने लगे हैं। दूसरा मैं आपको बता दूं, ये सत्तर सालों के बाद में जो किसानों को ऊंट खरीदने की बात चल रही है, ये ऊंट खरीदने की बात है।
हम्म।
हम तो सरकारों से कहते हैं हमें कुछ ना दो, हमें आप बिजली दे दो, डीजल दे दो, खाद दे दो, और जो हम उत्पादन करें महंगाई के अनुपात।
हम्म। हम्म। बिजली डीजल, बिजली डीजल खाद, खाद तो सस्ती कर दिया योगी आदित्यनाथ जी ने।
अरे क्या सस्ती कर दिया, पांच किलो एक तरफ कम कर दिया, थोड़े पैसे कम कर दिया, उधर डीएपी में बढ़ा दिया, बिजली की दरें बढ़ा दिया।
हम्म।
अभी बिजली की दरें फिर गर्मी के मौसम में बढ़ाने वाले हैं।
मतलब देखिए हरनाम जी, देखिए आप किसान नेता हैं, आपकी सब नहीं नहीं एक मिनट आ रहा हूं।
एफआईआर हो रही है किसानों पे ट्यूबवेल के लेकर
देखिए बारी बारी से चीजें क्लियर हो जाए तो सबसे सवाल लिया जाए।
जी जी।
देखिए किसानों को बिजली मिल जाए, किसानों को डीजल मिल जाए, किसानों को खाद मिल जाए और जो वो फसल पैदा करे उसे खरीदने वाले मिल जाए।
और खरीदने वाला नहीं, महंगाई के अनुपात में, महंगाई के अनुपात।
अच्छा, महंगाई के अनुपात,
पानी की बोतल बीस रुपए, बीस पच्चीस लाख में प्लांट लगता, उसको अधिकार है बीस रुपए की बोतल बेच सकता।
हाँ, तो मतलब आपको ये चाहिए, ये सारी चीजें अगर चाहिए तो ठीक है ना। ये ये सारी चीजें ये अभी तक आपको मिली नहीं, किसी ने ध्यान नहीं दिया नहीं।
हाँ भाई, किसी ने दिया हो तो तमाम राजनीतिक साथ।
अच्छा, सुनने में यह भी है कि तमाम किसान नेताओं को यूरिया के लिए लाइन भी लगानी पड़ती थी।
वो स्थिति तो अब नहीं है ना?
भाई देखो, यूरिया के लिए लाइन लगानी पड़ती थी, यूरिया मिल रही है, इसमें दो रिया मिल रही है।
हाँ। अब मिल रही है ना? हाँ। हम्म।
हम इसमें नहीं कहते हैं कि भाजपा सरकार ने कुछ किया नहीं, यूरिया मिल रही है, डीएपी मिल रही।
हम्म। अच्छा, भाजपा सरकार ने क्या किया? किसान नेता है, ये चीजें आपको चाहिए तो किया क्या?
देखो, वादा तो बहुत किए थे भारतीय जनता
हाँ, वो वादा छोड़ते हैं ना, वादा के लिए डॉक्टर अजीज खान साहब है, अमित गुरु है और अभिषेक जी है।
मैं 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 राहुल भाई जरा बताऊँ क्या किया, थोड़ा मुझे भी मौका दिया जाए।
नहीं, आप, आप लोगों के पास है, ये लोग, ये लोग खुद ही बताएंगे, आप बताइए।
जी।
नहीं नहीं, अजीज खान साहब आप, हाँ, मिला क्या?
नहीं, मैं मैं कह रहा मिला तो कुछ नहीं मिला तो इन साढ़े चार सालों में देश के प्रधानमंत्री किसान प्रतिनिधियों से मिले नहीं,
हम्म हम्म अच्छा, एक
वाजिब बात, वाजिब
मिला इतना,
हम्म ओके
बात, वाजिब बात,
ठीक है।
हम्म
वाजिब बात।
और आपने देखा होगा कि दस दिन किसान हरिद्वार से दिल्ली तक गए और वहां आंसू गैस के गोले और पानी की बौछार डाली गई और सात मुद्दों पे सहमति बनी थी।
हम्म हम्म
उन सात मुद्दों पे भारत
अब ऐसा देखिए हरनाम जी, हमें जनता को भी रिपोर्ट करना होता है, चूंकि सीएम, सीएम चाहे हो या पीएम हो, वो तो कहते हैं कि किसानों के हित की बात करते हैं, कर्ज माफ हो गया। आप तो कह रहे हैं साढ़े चार साल में कुछ काम ही नहीं हुआ ना, कुछ तो हुआ होगा।
नहीं, साढ़े नहीं
कोई किसान, आप तो किसान नेता हैं।
मैं बताऊं ना राहुल
नहीं, कर्ज माफ,
नहीं अजीज खान साहब, हाँ मैं, मैं, मैं ले ले रहा हूं इनसे।
भाई कि क्या क्या काम किया, बहुत जरूरी है जानकारी लेना।
मैं कर्ज माफ की बात कर रहे हैं भाई, हम तो कहते हैं कर्ज माफी की आप बात क्यों करते हो?
हम्म
हम जो अनाज पैदा करें उसको बाजार भाव से आप खरीद लो, हमें कुछ नहीं मिला ना, कुछ नहीं मिला।
हम्म यानी आपको कुछ नहीं मिला ना, ये कहना चाह रहे हैं किसी भी किसान को।
ये कर्ज माफी ये सब बकवास है, पैसे देना ये सब बकवास है।
हम्म तो फिर अमित गुरु क्यों आपको रास आते हैं? वो भी तो कर्ज माफी की, उनकी भी कर्ज माफी नहीं ठीक है किसी भी, किसी भी स्टेट में।
देखो ऐसा भाई, ऐसा है, कर्ज माफी Congress सरकार ने तीन राज्यों में किया है, वहां के किसानों को अगर लाभ होगा, किसानों को फायदा दिखाएगा।
हम्म
दो हजार
नहीं, किसान देखिए, जो किसान की स्थिति Uttar Pradesh में बहुत बदलेगी तो नहीं, मध्य प्रदेश में वही स्थिति होगी ना।
मध्य प्रदेश का तो बहुत देखो बहुत बुरा हाल है। मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में जंगल राज है।
हम्म चलिए यूपी उससे बेहतर है। डॉक्टर अजीज खान साहब, यूपी कम से कम उससे बेहतर है, यानी कुछ काम यहां पर हुआ है।
सर राहुल भाई। <laughs> वही राहुल भाई, मैं बहुत उत्सुक था बताने के लिए, क्योंकि वो योगी सरकार ने बहुत अच्छा काम किसानों के लिए किया है, तो उसका बखान होना भी तो चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
हरनाम जी बता रहे थे, मुझे लग रहा है उसको और एक्सप्लेन करना चाहिए, मुझे लग रहा है और गंभीरता से बताना चाहिए। अभी गन्ना भुगतान की बात कर रहे थे, इस सरकार ने कहा था बहत्तर घंटे के अंदर हम गन्ने का भुगतान कर देंगे, ये किसानों से बड़ा वायदा था।
हम्म
आप जरा करंट सेशन में देखिए कि इस वक्त बारह हजार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए का गन्ना खरीदा गया अभी करंट सेशन में, और हकीकत यह है कि जिसमें आठ हजार दो सौ बाईस करोड़ रुपए अभी बकाया है, भुगतान नहीं हुआ, और वायदा किया था कि इसको बहत्तर घंटे में हम इसको भुगतान कर देंगे।
हाँ। हम्म
एक बात, पहली बात।
अच्छा।
दूसरी बात, शामली के जो सुरेश राणा जी हैं, वहीं के मंत्री हैं, गन्ना मंत्री हैं।
हम्म
हालात देखिए जरा कि वहां एक सौ चौबीस करोड़ सत्तर लाख रुपए का गन्ना वहां खरीदा गया। हकीकत है कि उस जिले का भुगतान एक पैसे का नहीं किया गया।
हम्म ये शामली की बात बता रहे हैं आप?
यह काम किया है BJP ने। यह शामली बता रहे हैं, बस इसीलिए मैं कह रहा हूं थोड़ा जानकारी होना बहुत जरूरी है हम लोगों को।
ओके। हम्म
जो सरकार पाकिस्तान से चीनी मंगाती हो, आलू मंगाती हो, हकीकत यह है कि वो सरकार भुगतान क्या देगी। पहली बात आप समझिए, आज नासिक में जिस तरीके से प्याज को, आलू को सड़कों पर बिछाया गया, ये किसानों का बहुत बड़ा अपमान है।
डॉक्टर अजीज, हाँ हाँ।
राहुल भाई, हमें मौका दे थोड़ा सा बात करने के लिए। दूसरी बात, अभी कर्ज माफी की बात है।
हम्म
योगी सरकार आने से पहले उन्होंने बड़ा वायदा किया था, सत्तासी लाख किसानों के कर्ज माफी की बात की थी। आज हकीकत यह हुआ कि सैंतीस लाख किसानों का कर्ज माफ किया गया और किसी को सौ रुपए, दो सौ रुपए और पांच सौ रुपए के ड्राफ्ट मिले। किसानों के साथ मजाक, ऐसा मजाक शायद सत्तर साल के इतिहास में जब से मुल्क आजाद हुआ, शायद ऐसा मजाक किसी ने नहीं किया। ये हम बता रहे हैं कि इन्होंने क्या-क्या काम किया, ये जानकारी होना बहुत जरूरी है। ये यही सरकार ऐसी है कि जिसने, आप समझिए, इन साढ़े चार साल के कार्यकाल में केंद्र को देख ले, तीन बार प्रदर्शन दिल्ली तक किसानों ने मार्च किया, उन पर पानी की बौछारें बरसाई गई।
हम्म वो हाँ हम्म
बहुत जरूरी है सर, समझ लीजिए आप बात। यही सरकार ऐसी है कि जिसने किसानों पर मंदसौर में गोलियां तक चलवा दी और गोलियां चलवाई, साथ साथ क्या किया कि जो अधिकारी थे उसमें शामिल, उन पर एफआईआर वगैरह जो हुए तो वापस ले लिया गया उनके केसेस को।
हम्म
और जो किसान है आज भी भुक्तभोगी है, वो बेचारे खा पी नहीं पा रहे, रोजी रोटी नहीं कमा पा रहे, और एफआईआर हो गया, वो मुकदमा अलग लड़ रहे, जेल में अलग है। ये किसानों के साथ जो अत्याचार हो रहा है, सब एमएसपी छोड़ दो आप, एमएसपी देने की बात, साहब स्वामीनाथन आयोग रिपोर्ट की बात तो छोड़ दो आप। हकीकत यह कि आज जिस तरीके से किसानों ने आत्महत्या करने पर मजबूर हो गए किसान, सड़सठ हजार किसान साढ़े चार साल में, शायद जब से यह देश आजाद हुआ अन्नदाता कभी भी इतने इतने बड़े तादाद में कभी भी उसने आत्महत्या नहीं किया, आज तक कभी नहीं किया।
हम्म
क्या वजह है? कोई खुशहाली से राहुल भाई आत्महत्या करता है?
हम्म।
कोई भी शख्स खुशहाली से, जाहिर सी बात है।
यूपीए गवर्नमेंट में भी तो बहुत सारी आत्महत्याएं होती थी, किसान कर रहे थे।
बड़े बड़े लॉलीपॉप दिखाए जा रहे साहब, मैं पंद्रह हजार दूंगा, मैं दस हजार दूंगा। क्यों गुमराह कर रहे हो गरीबों को, अन्नदाता को क्यों गुमराह कर रहे हो?
हम्म
गुमराह करना छोड़ दो, इसलिए क्योंकि ये अन्नदाता अगर वाकई में इसने ठान लिया तो आपके आगे की जो थाली है वो हट जाएगी। इस बात को समझना होगा।
बिल्कुल। अमित गुरु जी, आप भी तो वही काम कर रहे हैं ना।
जी।
देखिए तेरह रुपए कहीं माफ हो रहे हैं, कहीं दस रुपए माफ हो रहे हैं, कुछ और माफ रहे होंगे, लेकिन वही चीजें हो रही है जो यूपी में हुई ना। देखिए किसान, देखिए किसान नेता ने क्या कहा कि उन्हें बिजली दे दी जाए, डीजल दे दी जाए, खाद दे दी जाए और महंगाई के अनुपात में जो फसल बोए उससे खरीद लिया जाए।
देखिए,
ये ये लोग चाहते हैं, कर्ज माफी नहीं चाह रहे हैं ये लोग।
नहीं देखिए ठीक है, आ, मैं आपको एक चीज़ स्पष्ट कर दूं कि आज़ाद भारत में जब से देश आज़ाद हुआ आज तक जितनी भी योजनाएं किसानों के लिए जो बनाई गई वो निश्चित तौर पे भारतीय राष्ट्रीय Congress ने बनाई।
हम्म हम्म
चाहे नहरों के जाल की बात कर लें, चाहे किसानों के आवास की बात कर लें, चाहे उनके पानी की व्यवस्था की बात कर लें।
अच्छा अमित गुरुजी, आपने ये, ये सब किया होता तो आज हरनाम जी ये सवाल पूछते?
नहीं नहीं, हर हरनाम जी आज की स्थिति में, मौजूदा स्थिति में उसको क्रियान्वित नहीं किया जा रहा। हरनाम जी का सवाल वहाँ पे है।
हम्म
मैं आपको बताऊं, अभी तीन राज्यों के अलावा कर्नाटक और पंजाब में भी जो कर्ज में डूबे किसान थे, जो आत्महत्या कर रहे थे, सरकार में अभी हमारे भाई ने आंकड़ा दिया कि लगभग सड़सठ हज़ार किसान आत्महत्या कर लिए।
हम्म
तो हम निश्चित तौर पे उनके दुखती रग पे मरहम लगाने का काम कर रहे हैं। और आज जो डिबेट आप कर रहे हैं कि किसानों के खाते में इतने पैसे आ जाएंगे और किसानों के बारे में सरकार नहीं नहीं नहीं, अच्छा अच्छा है, बिल्कुल है, स्वागत मैं कर रहा हूँ।
हम्म हम्म। तो ये तो अच्छा है ना, अगर ये अगर मोदी सरकार करते हैं तो। हम्म
छप्पन इंच की सरकार को इस धन को और बढ़ा देना चाहिए। लेकिन मैं आपको एक चीज़ स्पष्ट कर दूं, अभी आपने देखा मंदसौर के किसानों पे गोली चलवाई गई, आपने तमिलनाडु के किसानों को मलमूत्र तक का पान डेढ़ महीना तक वहाँ पे वो धरना करते रहे, आज तक वहाँ तक कोई नेता भारतीय जनता पार्टी का पूछने नहीं गया कि आपका दर्द क्या है।
हम्म।
आपको बता दूं, व्यापारियों
आपकी सरकार में भी कितने जंतर मंतर पे आंदोलन हुए वो हम लोगों ने देखे सर। अमित गुरुजी कितने आंदोलन हुए और कितने दिनों तक हुए वो भी हमने देखे।
उद्योगपतियों की यह सरकार किसानों को कितना लाभ दे पाएगी, ये तो बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। और आपको बता दूं, कुछ चीज़ें आप ये जान लीजिए, गन्ना किसानों की जहां तक बात है, ये पूरा पूर्वांचल गन्ना किसानों का है।
हम्म हम्म
और अभी बता दूं, कई हजार करोड़ रुपए बकाया है।
हम्म
और माननीय मुख्यमंत्री जी गोरखपुर मंडल के हैं और महाराजगंज जनपद, वहाँ भी एक प्राइवेट शुगर फैक्ट्री है, गड़ौरा शुगर फैक्ट्री के नाम से जानी जाती है।
हम्म
फैक्ट्री अभी लगभग 45 करोड़ से अधिक का बकाया है वहाँ पे, और महीनों से वहाँ किसान आंदोलन कर रहा, सुनने वाला कोई नहीं है।
हम्म। आप हरनाम जी के सवालों का जवाब नहीं दे रहे। देखिए आप तो कह रहे हैं कि आप मोदी के सामना करने के लिए तैयार हैं, लेकिन बिजली, डीजल, खाद और महंगाई के अनुपात में इनकी फसल खरीदने की बात आप कर नहीं रहे हैं।
नहीं, हरनाम जी ने जो सवाल उठाया उस उस पे अब आप समझिए, हरनाम जी ने डीजल की बात की, मैं आपको बता दूं, हमारी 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 सरकार नहीं नहीं यूरिया की आज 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 मौजूदा सरकार को देखिए, जहां उनकी सरकारें नहीं है वहां पे यूरिया की
हम्म आपने यूरिया के लिए लाइन लगा दी साहब, यूरिया के लिए लाइन लगा दी, वो सब याद है किसानों को वो दिन। हरनाम जी आपको याद है कि नहीं? हरनाम जी आपको याद है कि नहीं?
अरे यूरिया
खेप भी बहुत कम भेज रहे हैं,
यूरिया के लिए लाइन लगाई कि
के बारे में ये भी बताओ ना कि
यूरिया की
नहीं आपने?
45 किलो कर दिया,
खेप बहुत कम भेज रहे हैं।
हम्म
पहली चीज पांच किलो आपने हर बोरे में कम कर दिया,
पांच किलो कम कर दिया और पैंतीस रुपया बढ़ा दिया, ये भी तो बताओ ना।
हम्म
पांच किलो हर बोरी के पैकेट में कम कर दिया, कहते सस्ता हो गया।
वो कम किया, पैंतीस रुपया बढ़ा दिया, ये क्यों नहीं बता रहे?
डीजल की बात इन्होंने की, मैं डीजल पे आ जाऊं, आप अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में जो हमारा रेट था डीजल का, और आज जो है उसके बदले तो बहुत महंगा डीजल बेच रहे हैं।
चलिए पूछ लेते हैं हरनाम जी क्या सच्चाई है? अमित गुरुजी हरनाम जी बताएंगे ना, किसान नेता है, जरा सच्चाई बताइए, मुझे अभिषेक जी के पास भी जाना है।
डीजल और पेट्रोल के दाम सस्ते होने चाहिए।
हाँ नहीं, जो कम किया खाद के दाम यूरिया के, उसके बारे में बताइए।
देखिए ऐसा है,
डॉक्टर अजीज खान साहब कुछ अपना आंकड़ा दे रहे हैं,
यूर
आंकड़ा हाँ, सर आप बात करिए।
हाँ वो बताएंगे, उनकी बात थोड़ा जनता समझेगी।
जो
जी जी
हाँ
यूरिया के दाम कम करने की बात कह रहे हैं वो पाँच किलो एक तरफ घटा दिया।
हम्म
और मैं आपको बता दूं, किसान भी जागरूक हो गया है।
हम्म अच्छा, 45 और 50 में कुछ आंकड़ा है, 45 किलो और 50 किलो में।
हाँ, जो पचास किलो का कट्टा था उसे पैंतालीस किलो कर दिया,
हम्म हम्म
आओ गुरुजी तुमका
ठीक है, तो एक तो रेट
ठीक है,
इंतजार है।
वहाँ कम हो गया और कुछ पैसे और कम कर दिए।
हाँ।
इससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा भाई हम ये कहते हैं कि ये घटाने बढ़ाने का आप काम कर लो, बिजली की दरें बढ़ा लो, डीजल बढ़ा लो, लेकिन किसान
हाँ हम्म नहीं, वो फैक्ट बताइए, वो चीज जो ये ये बता रहे थे अजीज खान साहब, उसमें कितनी सच्चाई है?
नहीं, हम हम हम
वो वाकई जो योगी सरकार ने कम किए हैं
देखिए, वो पचास किलो की बोरी आती थी पहले।
पांच किलो घटाया, पैंतीस रुपया बढ़ाया, अभी दो
खाद के दामों में।
देखिए, पहले मैं आपको स्पष्ट कर
चीजें बताओ ना।
हाँ
दूं, पहले यूरिया की पैकेजिंग या जो भी है ये पचास किलो की पैकेजिंग होती थी।
हम्म
आज उन्होंने रेट थोड़ा सा कम किया है, और लेकिन जो वजन था पचास किलो का उसको घटा के पैंतालीस पे कर दिए।
अभिषेक चौहान जी एक मिनट, RLD के हैं, क्या पश्चिमी Uttar Pradesh में वाकई किसानों की स्थिति बहुत खराब है?
मान्यवर, अगर पश्चिमी Uttar Pradesh में किसानों की स्थिति खराब नहीं है तो लगभग लगभग हर चीनी मिल के आगे धरना प्रदर्शन क्यों चल रहा है?
हाँ हाँ।
आपको एक बात और याद दिला दूं, 2017 के विधानसभा चुनाव में देश के माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक वादा किया था कि Uttar Pradesh के प्रत्येक जिले में चौधरी चरण सिंह जी किसान कोष बनेगा, उस कोष से किसान की जो समस्याएं हैं उसका समाधान होगा।
हाँ। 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 हाँ।
हम मांग करते हैं कि माननीय जी आपका कार्यकाल लगभग लगभग अब कुछ महीने, एक महीने का रहा है, उस कोष का निर्माण किया जाए।
हाँ।
आपने मुझे बोलने का मौका दिया, मैं एक बात आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमें समझना पड़ेगा हमको आपको कि किसान, हरनाम भाई हमारे बीच बैठे हैं, किसान नेता हैं, कि किसान को हम सिर्फ किसान वही नहीं है जिसके घर में ट्रैक्टर है, सिर्फ किसान वही नहीं है जिसकी अपनी जोत है, वो भी किसान है जो दूसरे के खेत में बटाई पर काम करता है, वो भी किसान है जो दूसरे के खेत में मजदूर के तौर पे काम करता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
अभी बिजली के बिल की बात आई, मैं आपको एक आंकड़ा देता हूं।
हाँ।
2017 में जब से माननीय Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी बने हैं, किसानों पर सबसे ज़्यादा एफआईआर ट्यूबवेल को के बिल को लेकर हुई है।
हाँ।
हम कहते हैं जो छोटी जोत का किसान है उसके बिजली के बिल को आप माफ़ कर दीजिए।
हम्म। हेलो।
आप ये दस हज़ार रुपये जो देना चाह रहे हैं आप ये मत दीजिए। सालाना दस हज़ार रुपये से किसान को कोई लाभ नहीं होने वाला है। जो शैक्षणिक संस्थान है और वह शैक्षणिक संस्थान जो महंगे हैं, मान के चलिए जैसे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें किसान के बच्चों का, मजदूर के बच्चों का एक कोटा निर्धारित कर दीजिए कि अगर किसान और मजदूर का बच्चा पढ़ता है तो उसकी फीस 10 परसेंट या 20 परसेंट ली जाए, औसतन औसतन जिनसे 100 परसेंट ली जा रही है, तब तो आपको किसान को राहत हो सकती है।
हाँ। हाँ।
अदरवाइज राहुल जी, किसान का सिर्फ कर्जा माफ कर देने से उसके पारिवारिक बैकग्राउंड
ठीक है।
इस मुद्दे पर सरकार ने प्रयास किया
में कोई असर नहीं पड़ने वाला है।
हाँ।
था, असफल प्रयास, कोई काम नहीं किया।
कुमार अशोक जी भी हमारे साथ जुड़े हैं, थोड़ा देर से आए। कुमार अशोक जी, हम आपको डिबेट का सारांश बता देते हैं क्या क्या कहा। हरनाम जी ने कहा बिजली, डीजल, खाद और हमें महंगाई के अनुपात में फसल हमारी खरीद ली जाए, ये कहा। अमित गुरु जी कह रहे हैं कि जो कुछ मोदी सरकार ने कहा था किसानों का कुछ नहीं किया। डॉक्टर अजीज खान साहब ये कहते हैं बस किसानों को लुभाया जा रहा है, वादे किए जा रहे हैं, किसानों को बेवकूफ बनाया जा रहा है।
दो बजे हम रहेंगे कोचिंग में, दो बजे।
आप तो बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं, किसानों को सौगात देने के मूड में है, लेकिन इन लोगों ने यह कह दिया। आप थोड़ा देर से, इसलिए मैं सारांश बताया। अब बारी बारी इन लोगों की बात बताइए। अभिषेक चौहान की बात तो आपने सुनी ली।
गांव गरीब, किसान, मजदूर और नौजवान, इसकी चिंता भारतीय जनता पार्टी ने सदैव किया।
हम्म। हम्म।
जहां तक अभी जो नई योजना जिसकी चर्चा हम करने के लिए हम लोग आज यहाँ बैठे हैं, किसानों के लिए जो राहत
हम्म।
दो बजे हम प्रोग्राम वो रहेंगे कोचिंग में,
पैकेज हम देने जा रहे हैं, जो भारत सरकार ने
हम्म।
हम प्रोग्राम में बाद में बात होगी।
ऐलान किया है, उसमें बारह हज़ार रुपया प्रति एकड़ देने की बात है प्रतिवर्ष, और बारह हज़ार रुपया प्रति एकड़ प्रतिवर्ष देने की बात है, उस पर जो किसान की फसल है उसमें जो बीमा करा रहे हैं उस बीमा का पूरा का पूरा पैसा सरकार द्वारा दिया होगा, उनको कोई पैसा दे नहीं होना है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तीसरा तीसरी व्यवस्था, जब से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई है किसानों को लेकर के बराबर चिंतित है और उसके ऊपर लाभकारी योजनाएं ला रही है।
हम्म। हम्म। ठीक है।
विधवा विलाप करना ये विपक्ष का शगल बन गया है।
अच्छा।
ये उनके पास एक ही रास्ता है कि वो काम में अच्छा काम अच्छा काम करने के लिए इनके पास ना कोई योजना है ना कार्यशैली है।
हम्म। थोड़ा सुनते हैं कुमार अशोक जी को, आप सब बोल चुके हैं। हाँ।
साहब ये जवाब थोड़ी दे रहे हैं, ये तो गाना गा रहे हैं पिछले सत्तर साल का।
इतने समय तक, मैं सारे जवाब दे रहा हूं, इतने समय तक ये लोग यहां सत्ता में रहे।
राहुल भाई इनसे जवाब पूछिए, किसान आज सड़कों पर है, वो जवाब पूछिए, वो जवाब नहीं दे रहे ये ये गुमराह कर रहे हैं देश को, अभी फिर गुमराह कर रहे हैं, ये अफसोस की बात है।
मुलायम सिंह जो किसान नेता थे पंद्रह वर्षों तक रहे और उन्होंने कुछ नहीं किया। चौधरी चरण सिंह की पार्टी, जो चौधरी चरण सिंह केन केन बेल्ट के आते हैं, गन्ना किसानों के बारे में जिन्होंने आंदोलन किया, उन्होंने पूरे तौर पर किसानों को ठगा और किसानों पे काम नहीं किया उनके बेटे ने, जो चौधरी अजीत सिंह पूरे तौर पर चल रहे थे।
ये कोई मतलब की बात कर रहे हैं आप, जरा बताइए मुझे। ये कोई ऐसी बात नहीं कर रहे हैं कि जिससे किसानों का हित हो, ये हित की बात नहीं कर रहे, ये फिर गुमराह कर रहे हैं टेलीविजन के माध्यम से। बहुत ही सम्मानित चैनल है, बहुत ही सम्मानित चैनल है, आप किसानों को, चैनल को गुमराह मत करिए, आप मुद्दे पे बात करिए।
अब Samajwadi Party की यह व्यवस्था है कि मुलायम सिंह पंद्रह वर्ष तक शासन करने के बाद भी
हम्म।
जो सवाल राहुल जी ने पूछा उसका जवाब देने के बजाय आप देश को गुमराह कर रहे हैं।
किसानों को ठगते रहे, धरती पुत्र कहलाते रहे और धरती बेचते रहे और जमीनों के लिए बिल्डरों को देते रहे।
जवाब दीजिए, जवाब नहीं दे रहे हैं आप।
किसानों की जमीन छीन के बिल्डरों को देने वाला अगर कोई नेता है तो वो मुलायम सिंह हैं, जिन्होंने सबसे ज्यादा किसानों की जमीन लेकर के बिल्डरों को दिया।
देखिए इनसे पूछिए कि एक्चुअल क्या कर रहे हैं किसानों के लिए। देखिए साहब, देखिए अब ये गाना गाने लगे सब, दूसरों दूसरों की बातें करते हैं।
किसानों की
देखिए देखिए ऐसा
ये तरीका नहीं
कोई चिंता नहीं की।
है, मैं कुछ कहना चाहता हूँ।
है जवाब देने का।
चौंतीस हजार करोड़ का गन्ना किसान का भुगतान हमने किया, चौंतीस हजार करोड़ का जो मुलायम सिंह अखिलेश यादव छोड़ के गए थे, चौंतीस हजार करोड़ का हमने भुगतान किया, आज भी भुगतान हम कर रहे हैं।
इससे पता चल रहा है कि आप किसान विरोधी हैं, आपने गोलियां चलवाई हैं उनके ऊपर। अरे भाई क्या बताएं, आज भी बड़े स्तर पर बकाया है,
हम्म।
और गन्ना किसानों को पूरी तरह पे लूटने का काम आपको बताना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से, आज बिचौलिया व्यवस्था हमने समाप्त
आप दे नहीं पा रहे हैं। भाई ये गुमराह कर रहे हैं चैनल को, बहुत ही
तो ये
कर दिया है, कोई
सम्मानित चैनल है, चैनल को
पॉलिटिकल राय हुई,
बिचौलिया
गुमराह कर रहे हैं,
ये ये पॉलिटिकल राय
नहीं है।
किसान को गुमराह कर
हुई डॉक्टर अजीज
किसानों का यूरिया,
रहे हैं।
खान, डॉक्टर अजीज खान और कुमार अशोक।
किसानों का यूरिया सस्ता हुआ है,
सर इनको रोकिए
कुमार अशोक जी,
किसानों का यूरिया सस्ता हुआ है।
आप, इनको बात मतलब की करने दीजिए।
जनता ने सुन लिया, अब फिर हमें हरनाम जी के पास चलना होगा।
यहां तक कि अब आगे की बात सुनिए, जो ये सिंचाई, मैं जब तक सबका जवाब नहीं दूंगा मैं वो बात
नहीं नहीं, हाँ। हाँ।
ये जवाब थोड़ी है,
पूरी नहीं होगी।
आप अभी क्या
सिंचाई,
आप तो सवाल खुद
हाँ, एक,
सिंचाई व्यवस्था में ये
कर रहे हैं, आप खुद सवाल कर रहे हैं।
हम्म
कहते थे कि पानी टेल एंड तक जाएगा, टेल एंड तक जाएगा, टेल एंड नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने पहली बार
हम्म हम्म,
राहुल जी मुझे ले लीजिए एक मिनट के लिए।
किसान के खेत तक पानी पहुंचाने की व्यवस्था बनाई।
भाई राहुल जी हमें
आप
राहुल जी,
जवाब देने का मौका दिया जाए,
अभी टेल से शुरू करके हेड पे
अगर
बारी बारी से
हमें
आके आप चुनावी
प्लीज।
हमें मौका दिया जाए,
अगर
चुनावी दाव खेल रहे
इन्होंने
हम यूरिया पे
हैं।
बहुत अहम सवाल उठाए हैं,
नीम
राहुल जी मुझे
उनका
नहीं,
कोटिंग करा रहे हैं,
जवाब,
राउंड से
हेड तक
क्योंकि
आ रहे हैं,
नीम कोटिंग
हमारे ऊपर सवाल
अजीज खान साहब आ रहे हैं।
कराने के बाद आज हमने काम
उठा ये बताना जरूरी है।
अशोक जी प्लीज।
किया है।
हाँ
सबसे
सर मुझे मौका दिया
यही अजीत
बड़ी विडंबना
जाए
सिंह
हाँ,
है, अभी हमारी भारतीय जनता पार्टी के साथी ने कहा कि हम
जिन्होंने Congress समझौता किया, चौधरी चरण सिंह किसानों की लड़ाई लड़ते रहे
सर, मुझे मौका
किसानों के बारे में
और
दिया जाए,
लगातार चिंतित है।
Congress ने उनके
सुनेंगे तब
तीस सेकंड
पीठ में छुरा भोंका,
साढ़े
का मौका, तीस सेकंड का
उसके
चार साल तक कोई
मौका,
बावजूद भी किसान को उस नेतृत्व को छोड़ करके ये
चिंता नहीं थी, साढ़े चार साल तक इन्होंने किसी तरह
मैं अजीज
Congress के साथ में गए।
की कोई चिंता किसानों
खान साहब आ रहा हूं, लेकिन
तीस तीस
आज
हरनाम जी का
सेकंड का मौका सर
के लिए नहीं की।
कमेंट ले लेता हूं,
दिया जाए।
गरीबों की लड़ाई लड़ने वाले ये कांग्रेसी।
हरनाम जी का कमेंट ले लेता हूं। आप पर आरोप, आप पर आरोप बड़े हैं, लेकिन हरनाम,
हाँ तीस सेकंड का मुझे मौका दिया जाए जवाब देने का।
पर है।
ठीक है ठीक है, अजीज खान साहब बोलिए।
कांग्रेसियों ने, मुझे यह बात भी करने दीजिए, Congress गरीबों की लड़ाई लड़ती रही शुरू के पंचम पंचवर्षीय योजनाओं में, दो पंचवर्षीय योजनाओं में किसानों का रखा,
अब सर मौका दे, हो गई बात आपकी।
अरे दो महीना आप तो किसानों की
लेकिन दो
अमित गुरु जी
सुध लेने
पंचवर्षीय योजना के बाद
प्लीज,
दिल्ली जंतर मंतर पे गए ही नहीं।
किसान की चिंता नहीं की, उद्योग की चिंता करने लगे और वह पूरे तौर पर औद्योगिकरण की चिंता करने लगे, किसानों की चिंता उन्होंने छोड़
क्या बात करेंगे? गोली चलवाते हैं आप किसानों के ऊपर। हज़ारों करोड़
अजीज खान साहब सिर्फ 30
दी।
भाई
आपके शासन में
सेकंड
लोग
गायब क्यों
है।
अब अब आप रोक
नहीं भुगतान करते हैं
तीस, अमित
लोगे तो फिर बात होगी।
किसानों का?
गुरु जी 30 सेकंड है आपके पास। अमित गुरु जी साहब, हाँ हाँ प्लीज।
तीस सेकंड सर, सर तीस सेकंड मुझे मौका दे। देखिए जो जो ये आरोप लगा रहे हैं, मैं सीधी सी बात है ये फसल बीमा की बात कर रहे हैं।
हम्म
सर फसल बीमा की एक्चुअल हकीकत देखें, जमीनी हकीकत, फसल बीमा योजना में सोलह सत्रह में बाईस हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपया भुगतान किया गया कंपनियों को सरकार द्वारा, समझिए, और उसके बदले में बारह हजार नौ सौ उनचास करोड़ रुपया सिर्फ किसानों को मिला।
हम्म
राहुल जी मेरा इसके बाद।
आप देखिए इस बात को कि उद्योगपतियों को कैसे फायदा पहुंचाया जा रहा, पहली बात, और
हम्म
आपका आंकड़ा गलत है, आपका आंकड़ा गलत है,
उसकी स्कीम, अरे सर आप बात समझिए, आप देख के आइए,
आंकड़ा जनता बताएगी ना।
ये आंकड़ा बेईमानी है।
जो बोलूंगा ऑथेंटिक।
मैं आपको बताना चाह रहा हूं, बानवे अगर पूरे तौर पर नौ सौ कुछ करोड़ नहीं, आपने उसको गलत किया है, आप गलत आंकड़े मत पेश करिए, गलत आंकड़े मत पेश करिए,
दूसरी बात, अरे अरे सर अब, अब ये काउंटर करने नहीं दे रहे, ये तरीका नहीं है। राहुल जी रोकिए भाई, आप ही बात करिए फिर आप, ये तरीका नहीं है ना, आप बात रखने दीजिए मुझे, हम बता रहे हैं ना,
आप एक मिनट
आप गलत आंकड़े मत
आप
अजीज खान
पेश करिए।
आंकड़ा पेश
साहब,
आज सबके पास आंकड़े मौजूद हैं,
करिए, आप भी उसके बाद आप काउंटर दीजिए, नहीं तरीका ये नहीं है,
हाँ
आपके पास, आप पूरे तौर पर जमीन लेकर के,
आप काउंटर दीजिए। No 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 no, ये तरीका
देखिए
किसानों की जमीन
नहीं है, आप
इसी
लेकर के बिल्डरों को देते
बात ही नहीं रखने दे रहे हैं।
एक मिनट,
रहे, उसका जवाब दीजिए आप।
मैं
अजीज खान साहब और कुमार अशोक जी,
जो किसानों की जमीन लेकर के
भाई मुझे बात कहने
अजीज खान साहब और
बिल्डरों को दी गई,
देना,
कुमार अशोक
औने
हमें
जी, एक मिनट
पौने में किसानों की जमीन
तीस सेकंड का मौका भी नहीं दे रहे हैं, आप चिल्लाने
साइलेंस सर।
लेकर के बिल्डरों को दिया आपने, आपने बिल्डरों को जमीन
लगे आप, नहीं गलत तरीका दे रहे हैं आप।
आप दोनों लोगों की बात
दिया, किसानों की जमीन औने पौने में लेके बिल्डरों को दिया, नहीं किसानों की जमीन बिल्डरों को दिया, उसका
आप सर भाई आप आप कह रखने नहीं दे रहे तो हम आपको बोलने नहीं देंगे, ये क्या तरीका है आपका? आप रखने दीजिए बात को।
देखिए, बड़ी बड़ी बात
भाई राहुल जी आप बात रोकिए
जवाब दीजिए आप।
सुनिए, एक मिनट, अजीज खान साहब, कुमार
इनको पहले,
नहीं किसानों की जमीन बिल्डरों को
अशोक जी, नहीं नहीं अशोक
भाई बात रखने
क्यों दिया आपने?
जी,
दीजिए आप।
आज इंटीग्रेट
अशोक जी प्लीज
नहीं अशोक जी ये
टाउनशिप,
देखिए,
तरीका नहीं है, इंटरप्ट कर रहे हैं आप, शासन सत्ता में तो बोलने नहीं देंगे
इंटीग्रेटेड टाउनशिप
हाँ
क्या मुझे आप?
नहीं, बिल्कुल बोलने देंगे, सत्य बोलिए, आप लोग सत्य बोलिए, ये झूठ का प्रलाप और दुष्प्रचार बंद करिए,
आप बात रखने दीजिए, नहीं आप दबाव बना रहे हैं, आप गलत काम कर रहे हैं, ना ना ये तरीका नहीं है। आप भाई आप चिल्ला रहे हैं,
चलिए
दुष्प्रचार और झूठ
आप
ठीक है, हरनाम जी हमारे साथ है,
नहीं चलेगा,
आप चिल्ला रहे हैं, ये तरीका ही नहीं है।
ठीक है, एक मिनट अजीज खान साहब, आप दोनों लोगों,
दुष्प्रचार और झूठ नहीं चलेगा।
सर सर मुझे मुझे तीस सेकंड का मौका सर, बात ही नहीं होने दिया, बीच में इंटरप्ट कर दिया इन्होंने।
आप नहीं, आप 30 सेकंड से ज्यादा ले लिए, सुनिए प्लीज, हर हरनाम जी कोई बात नहीं, मैं मैं आ रहा हूं प्लीज, आप दोनों लोगों की पॉलिटिकल राय है।
नहीं सर आप मुझे बात रखने दीजिए।
हरनाम जी सुनिए सुनिए
सर पॉलिटिकल राय नहीं है, हम जमीनी हकीकत आपको बताना चाहते
भाई
एक मिनट सर, एक
हैं सर,
डेढ़ लाख करोड़ रुपया,
किसान नेता से पूछ लेते हैं ना।
जमीनी हकीकत बताना चाहता हूं
डेढ़ लाख करोड़ रुपया किसानों को देने का
हाँ
सर, जमीनी ये सर फसल बीमा योजना में सिर्फ उद्योगपतियों का फायदा, इसके अलावा कुछ नहीं।
प्रावधान हमने किया है, तो डेढ़ लाख करोड़ रुपया को आप, आप इतना कम में दिखाएंगे? आप आंकड़े गलत पेश करेंगे, आप गलत आंकड़े पेश
नहीं
ये
करेंगे।
नहीं, राजनीतिक बयानबाजी नहीं, एक मिनट,
सरकार उद्योगपतियों की सरकार है।
ये मामूली चैनल नहीं है, ये
किसानों की बात करने पहुंचे ना
सर बात रखने दीजिए आप मुझे।
देश दुनिया इसको देख रही है, ये देश और देश के सब लोग देख रहे हैं, जहां देश दुनिया देख रहे हैं, सवा लाख करोड़ रुपए को आप कम कर दे रहे हैं।
हरनाम जी, एक मिनट सर प्लीज, हरनाम हरनाम जी देखिए सुनिए, यहां पर कुमार अशोक जी बड़े, एक मिनट कुमार अशोक जी प्लीज सर, आप दोनों के सबसे ज्यादा टाइम दिया गया, प्लीज चुप रहिए। हरनाम जी ये और कुमार अशोक जी ये कह रहे हैं कि जब हम आए सत्ता में सब कुछ हमें उबड़ खाबड़ मिला, बेपटरी मिला, हम किसानों को पानी पहुंचा रहे हैं, सिंचाई के लिए पानी उन्हें नहीं मिलता था, हम खाद की व्यवस्था करा रहे हैं, पहले लाइन में लगना पड़ता था, लाठियां, सर प्लीज बोल रहा हूं ना मैं, मुझे भी चीजें पता है।
लाठियां चलती थी यूरिया में, लाठियां चलती थी। सर।
तो आज वो स्थिति बदली है, हमें उबड़ खाबड़ चीजें मिली, सही करने में हमें टाइम लगा है, ये कह रहे हैं। पहले क्या स्थिति थी जरा बताइए, क्लियर कीजिए था आप।
सर एमएसपी बोल दीजिए, एमएसपी पर, एमएसपी पर आज तक किसी तरह ने काम नहीं किया।
अरे आपके मुताबिक थोड़ी
ठीक है
अरे भाई आपका
बोलेंगे,
हमने
सब बोल देंगे,
ठीक
खरीफ की
आपके मुताबिक थोड़ी
आप सब बुलवा रहे
एमएसपी बढ़ाई है,
बोलेंगे, उनकी राय को आने दीजिए
हो जबरदस्ती,
ठीक है, लेकिन अब
आप।
एक सम्मानित चैनल पे आप
एक मिनट,
हमने
लाठी चलवाने की बात
जबरदस्ती कहलवा रहे हो,
एक मिनट
एमएसपी बढ़ाई है।
ये
अमित गुरु जी
करते हैं, गोली चलवाने
कोई तरीका नहीं है।
प्लीज प्लीज।
वाली सरकार आज लाठी की बात कर रही है।
लेकिन यहां पर अभिषेक चौहान का सवाल भी यह है कि जिनके पास ट्रैक्टर है वही किसान नहीं है जो बटाई पर काम कर रहे हैं,
आप बात ही नहीं रखने दिया मुझे आपने।
सर सर मुझे ले लीजिए। राहुल जी राहुल जी एक मिनट, राहुल जी एक मिनट, पांच सेकंड, पांच सेकंड।
उनके तरफ भी ध्यान देना होगा। हाँ, एक लीजिए, हरनाम से आता हूं। हाँ बोलिए।
राहुल जी देखिए, ऐसा है, बहुत अनुशासित तरीके से मैंने सबकी बात सुनी, मैं चाहता हूं मेरे बीच में कोई ना बोले।
हम्म
दस साल के बाद के ट्रैक्टर इस्तेमाल नहीं किए जाएंगे, ये भी काला कानून किसकी सरकार में आया ये देखा।
नहीं लागू होने दूंगा।
हाला हालांकि हालांकि हमारे माननीय भाजपा के प्रवक्ता ने एक बहुत उलूल जुलूल अनाप शनाप बात बोली, विधवा विलाप नहीं बोलना चाहिए था,
हम्म
क्यों?
राजनीति में एक मर्यादा होनी चाहिए। खैर मान्यवर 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 मैंने मान्यवर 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 आपसे हाथ जोड़ के करबद्ध निवेदन, मैं बोलूं मान्यवर आप ना बोले, मैं आपके में इंटरप्ट नहीं करूंगा।
ये मर्यादा ये मर्यादित शब्द है। अगर आप अना, अनावश्यक विलाप करेंगे तो बोला जाएगा।
हम्म
जो लोग अपने इतिहास से नहीं सीखते हैं उनके भविष्य को गर्त में जाना पड़ता है।
हम्म
अगर किसानों के लिए इतना ही किया गया है राहुल भाई, लगातार उपचुनाव आप हार रहे हैं, आप जनता की इतनी तौहीन कर रहे हैं, आपने इतना डिलीवर प्रॉमिस कर दिया है तो सीधे सीधे अपने काम को लेकर जाइए।
हम्म हम्म
प्रधानमंत्री जी ने जो है डंके की चोट पर, मान्यवर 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 सुन लीजिए, मान्यवर सुन लीजिए, मान्यवर मान्यवर
अरे भाई ये तो आप अपनी अपनी बात आप स्वयं कह रहे हैं, सारे लोग एक हो रहे हैं मोदी के काम की वजह से ही तो। ये ये मोदी के काम की वजह से सारे लोग एक हो रहे हैं।
मोदी के नीतियों से,
आज छप्पन
मान्यवर मान्यवर
मोदी के खिलाफ नहीं है,
छप्पन दलों को एक होना
मान्यवर सुनिए,
मोदी के नीतियों के खिलाफ
पड़ रहा है अकेले मोदी के
मान्यवर मान्यवर
है,
सामने, और आप अपनी
सुनिए,
BJP के नीतियों के खिलाफ
बात कह रहे हैं। हम
मान्यवर सुनिए,
है,
अपने ही वजह से मैदान में हैं, अपने
मान्यवर सुनिए,
मोदी के खिलाफ नहीं है।
कारणों से मैदान में हैं,
सरदार ये है,
मान्यवर मान्यवर
अपने किए गए कामों से मैदान
अरे कितने भी
बड़े भाई
में हैं।
दल हो जाएं, अशोक जी
बड़े
सरदार ये है,
सुनिए, अरे
भाई बड़े भाई
देख रहे हैं, गठबंधन
अमित जी प्लीज,
आप बड़े भाई बड़े भाई राहुल भाई सुनिए,
देख रहे हैं।
हाँ
बड़े भाई मोदी अकेले नहीं है, उनके साथ गठबंधन है। आप मोदी को अकेले करिए, हम अकेले आते हैं, आप तैयार हो?
कोई आप कहां अकेले आएंगे? आपके पास एक आदमी नहीं है।
बात नहीं, बात फिर
किस जमीन पर आप खड़े हैं?
अरे एक आदमी की
अरे
जिसने चौधरी चरण सिंह के पीठ पे छुरा
बात नहीं है, देखिए
अरे यार हम क्या कह
घोपा हो उसके साथ जाके
प्लीज प्लीज,
रहे हैं,
आप मिल गए। आप कैसी
जि, जितने
हम क्या कह रहे हैं?
बात कर रहे हैं?
लोग बैठे हैं,
आप Narendra modi,
क्या मंत्री बनने के लिए?
अजीज खान
आप नरेंद्र,
इसकी डिबेट कभी और कर लीजिएगा।
साहब, हरनाम जी, सा, सारे लोगों से निवेदन यह
आप
आप Narendra modi
है,
पूरे हमाम में नंगे हैं पूरे तौर पर, इसलिए जनता आपको पहचान चुकी
वर्सेस, अरे छोड़िए सर,
अशोक जी, अशोक
है।
हम नंगे तो आपसे नहीं मांग रहे हैं, ठीक
जी और अभिषेक जी,
भारतीय
है?
अशोक जी और अभिषेक जी
जनता पार्टी के लोग
आपसे
और अमित जी,
किसी को बोलने
मैं इतना बता दूं,
आप लोगों की बात
देते ही नहीं है। आप
मेरी बात
जनता तक जा रही है सर।
भारतीय जनता पार्टी के साथी को शांत कराइए।
हाँ
लगातार अगर इन्होंने इतने प्रॉमिस डिलीवर कर लिए थे, ये क्यों चुनाव हार रहे हैं?
ये लोग कभी किसी को बोलने नहीं देते हैं, केवल गला फाड़ते हैं, इनके पास कोई आंकड़ा है ही नहीं है। किसानों के लिए उन्होंने कभी कुछ किया नहीं, केवल गला फाड़ते हैं, दूसरों को बोलने भी नहीं देंगे।
अरे भैया आपको तो बोलने का हक भी नहीं है। पैंसठ सालों तक किसान किसान करते रहे और किसान की ये दशा पहुंचा दी।
अरे अरे आप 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 उसी आप उसी साल आप उसी साठ पैंसठ साल को लेके आए थे, आपको साठ महीने चाहिए थे, आप साठ महीना मांग के आए थे।
आप गरीबों की लड़ाई लड़ते रहे, खुद आप, आप खरबपति हो गए और गरीब वहीं का वहीं पड़ा है। गरीब की स्थिति जो पहले 27 परसेंट थी सैंतालीस में, आज गरीब की स्थिति इक्यावन परसेंट पहुंचा दी आपने।
साठ महीने में साठ साल के बराबर काम करने वाले थे आप।
आज गरीब कहां खड़ा है?
साठ महीने में आपने किसानों की कमर तोड़ दी, लाठियों से मरवाया,
आप अपने को देखिए, अपने गिरेबान में झांकिए। आपको तो बोलने का हक नहीं है।
अशोक जी गुस्से में नहीं, प्लीज,
गोलियां चलवाई।
आप चेहरा बदलते हैं।
इतना गुस्से में नहीं,
साठ साल
नहीं, मैं कह रहा हूं आप चेहरा बदलते
ये ये सारे
के काम को
हैं,
लोग आपके आपके साथ
साठ महीने में करने के लिए
ये चेहरा
चलने वाले
आए थे,
बदलते हैं।
लोग हैं।
आप आप जो है चेहरा बदल बदल के ला रहे हो, कुछ प्रचार कर रहे हो, उससे काम नहीं चलने वाला।
गंगा साफ करने आए थे, जल समाधि लेने आए थे, सौ दिन में काला धन लाने वाले थे, कहाँ है आज?
पैंसठ वर्षों राज्य करने वाला व्यक्ति, अगर किसानों की बात पे आपने काम किया होता तो आज हमारा किसान खुशहाल होता।
फिर जुमला फेंक रहा है कि दस हजार रुपए खाते हो जाएंगे किसानों के। आपने जब आप तक कुछ भी पूरा नहीं किया तो अब अब यहाँ का किसान आपके ऊपर भरोसा करने वाला नहीं है।
आपने दलालों को पैदा किया, आपने कंट्रोलिंग व्यवस्था पैदा किया, आपने बिजली की व्यवस्था पर पूरी तरह से खराब कर दिया, आपने
किसान अब आपके आखिरी चरण में आपके चुनावी
अच्छा अमित गुरुजी और अशोक जी,
बिचौलियों को इतना आगे बढ़ाया,
दाव को समझ चुका है।
अमित गुरु जी, अमित गुरु जी, अशोक जी,
इतना बिचौलियों को आगे बढ़ाया कि हर काम में बिचौलिए पैदा कर दिए।
नहीं, ये ये
आप आप
हमने
डिबेट के अंदर डिबेट
एक मिनट,
बिचौलियों को समाप्त
के अंदर भारतीय
अमित गुरु जी और अशोक जी,
किया और सीधा किसान के खाते में
जनता पार्टी के साथी केवल गला फाड़ते हैं,
अशोक जी प्लीज, अशोक जी, अशोक जी
पैसा जा रहा है।
दूसरे की बात न सुनते
और अमित गुरु जी आप दोनों लोगों ने बोल लिया, आप
हैं ना उनकी बात को सुनने करने देते हैं।
ना घोड़ा दूर ना घोड़ा दूर ना मैदान।
दोनों लोगों ने बोल लिया और एक्स्ट्रा समय लिया। हरनाम
साठ
एक महीने बाद पता चल
जी ठीक
साल के बराबर आपने सात
जाएगा किसने
है, अब
महीने
कितना गहरा
प्लीज
मांगे थे।
जो बोया, किसने किसानों के लिए
क्या हुआ सात
अभी तीन महीने हैं,
क्या किया।
महीने में?
अमित
सिर्फ़
तीन महीने।
गुरु जी
एक
एक महीना।
प्लीज, अब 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 मुझे अमित गुरु जी, अमित गुरु जी एक मिनट,
काम बता दीजिए अपने घोषणा पत्र का, किसानों का स्वामीनाथन आयोग कहाँ है?
अरे स्वामीनाथन आयोग का ही मैंने लागू किया है।
अमित गुरु जी एक मिनट, सवाल नहीं आ रहा है, एक मिनट।
लागू
एमएसपी जो हमने लागू
अशोक जी
कैसे लागू किया है?
की है वो स्वामीनाथन
किसका धन आपने
देखिए सुनिए,
आयोग की ही है।
किसानों की आय दोगुनी की आपने आज तक?
अमित गुरु जी से
अरे उसी में बात कर रहे हैं,
क्या
ये गली मोहल्ला
किसानों की आय दोगुनी
बात कर रहे हैं आप?
की बहस नहीं है, एक मिनट
क्या
करने की ही बात कर रहे
सुनिए
बात कर रहे हैं आप?
हैं।
अमित गुरु जी और अशोक जी,
आज एक लाख पच्चीस, एक, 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 एक लाख पच्चीस करोड़, मैं कह रहा हूं ना, वो कह रहे हैं तो हम स्वामीनाथन आयोग के फैसले को माना
अशोक जी आप शांत रहेंगे तो डिबेट आगे बढ़ेगी। नहीं नहीं प्लीज, नहीं नहीं प्लीज प्लीज,
अशोक जी किसी को बोलने नहीं देंगे।
है हमने, स्वामीनाथन फैसले को हमने लागू किया है।
आप सवाल लेंगे ना। हरनाम जी ये बताइए प्लीज प्लीज, आप सब लोग प्लीज अनुशासन का परिचय दीजिए, जनता देख रही है, आप लोग ऐसे बोल रहे हैं। हरनाम जी ये बताइए कि क्या ऊबड़ खाबड़ व्यवस्था इनको मिली, सही करने में टाइम लगा? लास्ट कमेंट।
देखिए ऐसा है, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी या राजनीतिक लोग जब किसानों पे कोई डिबेट होती है तो भाई या तो ये सारे अकलमंद हैं, किसान सत्तर साल में जैसे बेवकूफ़ रहा, पाँच साल के बाद कोई आया कि हम आपको ये दे देंगे, आप हमको वोट दे दो, तो हम देते चले आए।
हम्म हम्म हम्म
ऊबड़ खाबड़ व्यवस्था ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि सारी ऊबड़ खाबड़ व्यवस्था थी।
हम्म
हम आपको लाए थे सुधार के लिए, पांच वर्षों में, पांच बरस होने अमित राहुल जी,
तो यहां पर किसानों की बात यह है कि सुधार के लिए लाए थे, हमारे पास हरनाम जी समय कम है, किसानों को सुधार के लिए लाए
तीस सेकंड
राहुल जी आप।
थे, उनकी
हम सबका
का, तीस सेकंड,
बेहतरी के लिए लाए थे,
साथ
तीस सेकंड लास्ट
लेकिन
सबका विकास पे काम
एक दस,
बेहतरी हुई
कर रहे हैं,
हमको पंद्रह
नहीं है,
तीस सेकंड का
सेकंड का टाइम दीजिए।
किसानों का भला अभी
हम सबका साथ सबका
मुझे मौका दिया जाए।
हुआ नहीं है, लेकिन मोदी सरकार ने एक बड़ा ऐलान किया है।
विकास पे काम कर रहे हैं।
फिलहाल इस डिबेट में इतना ही।
सबका साथ सबका विकास हुआ ही नहीं।
तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए, हमारे साथ आने के लिए धन्यवाद।
और स्वामीनाथन आयोग लागू करने का काम मोदी ने किया।
उद्योगपतियों का विकास हुआ, किसानों का नहीं हुआ।